दोस्तों, आज की जो स्टोरी है वो आपको बताएगी कि जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो प्रैक्टिस आपको कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है। आपने अक्सर देखा होगा, आज से 50 साल पहले गांव में बहुत सारे लोग आते थे खेल तमाशा करने वाले, और वो बड़े-बड़े भाले उठा रहे हैं, बड़े-बड़ा वजन उठा रहे हैं, अपने मुंह के ऊपर, ठुड्डी के ऊपर उठाते हैं, आपने देखा होगा। ऐसी एक राज्य में बहुत सारे लोग आए हुए थे जो तमाशा कर रहे थे, खेल कर रहे थे। तो राजा को देख करके बड़ा अच्छा लगा, इतना भारी वेट इन्होंने चेहरे के ऊपर, ठुड्डी के ऊपर उठा रखा है, ये कितने बलशाली हैं, कितना कितना कितनी ताकत, असीम ताकत इनके अंदर है। तो राजा ने डिसीजन लिया कि मैं एक काम करता हूँ, अपने राज्य का आधा हिस्सा इनको खेल तमाशे करने वाले को दे देता हूँ। बड़ा इम्प्रेस हुआ राजा। लेकिन वहाँ राजा के साथ राजा की पुत्री Rajkumari भी साथ में थी। उन्होंने बोला, पिताश्री आप क्या कर रहे हैं, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये तो कोई भी कर सकता है। तो राजा को भी यकीन नहीं हुआ और वो जो वहाँ तमाशा कर रहे थे उनको भी यकीन नहीं हुआ। उन्होंने बोला ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो पॉसिबल है ही नहीं किसी के लिए भी। अब राजा की पुत्री कहती है कोई बात नहीं है, आप मुझे 3 साल का टाइम दीजिए, अगर 3 साल में मैंने ये नहीं किया, अगर 3 साल में मैंने ये करके नहीं दिखाया, 3 साल बाद दोबारा चैलेंज रखिएगा, अगर मैं हार गई तो फिर आप अपने राज्य का आधा हिस्सा इनको दे सकते हैं जो कि आपने तय किया हुआ है। बात फाइनल हो गई, सब कुछ हो गया। राजा ने बोला ठीक है, 3 साल बाद का टाइम रखा गया। अब हुआ क्या, राज्य में वहीं पर एक गौशाला थी जिसमें एक गाय ने एक नवजात बच्चा दिया था। तो राजा की जो पुत्री थी उसने उस बच्चे को उठाया और उठा करके जीना चढ़, सीढ़ियाँ चढ़ करके छत तक ले गई। अब उसने रोज़ाना वही कंटिन्यू काम रखा, रोज़ाना उस बच्चे को उठाना और जीना चढ़ करके छत तक लेकर के जाना। अब धीरे धीरे बच्चे की जो है एज वो बढ़ रही थी, बच्चे का साइज़ बढ़ रहा था, लेकिन साथ ही साथ उसकी प्रैक्टिस के साथ साथ प्रैक्टिस करते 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 वो वो अच्छी ग्रिप बना करके उसको उठा करके छत तक पहुंचाने लगी। और 3 साल के बाद वो बच्चा, गाय का जो बच्चा था वो काफ़ी बड़ा हो गया था और उसे कंधे पर बैठा करके उठा करके राजा की लड़की और छत तक पहुंचाने लगी। अब वो टाइम आया जब वो तमाशा करने वाले दोबारा आए, दोबारा उसी डेट में फिर दोबारा से सारे सारा मतलब राज्य में जितने भी लोग थे वो वहाँ इकट्ठे हुए और दोबारा तमाशा करने के लिए बोला गया। तो राजा की पुत्री Rajkumari कहती है, पिताश्री अभी रुकिए आप, मैं इनको एक चैलेंज देना चाहती हूँ, अगर ये चैलेंज में पास हो जाते हैं तो आप आधा राजपाट तो आपने देने के लिए बोला ही है, तो इनको दे दीजिएगा। तो राजा कहते हैं ठीक है। तो वो क्या करती है, उसी बच्चे को, गाय का बच्चा जो अभी काफ़ी बड़ा हो चुका था, उसको कंधे पर उठाती है और जीने पर चढ़ करके छत तक पहुंचा देती है। तो राजा की पुत्री Rajkumari कहती है कि आप में से कोई भी इस बच्चे को उठा करके कंधों पर, कंधे पर उठा करके छत तक पहुंचाना है। अब वो कैसे पहुंचाएं, उनको तो प्रैक्टिस थी नहीं उस बात की। अब प्रैक्टिस नहीं थी तो वो कोई पहुंचा भी नहीं पाया।
तो पहुंचा नहीं पाया तो वो Rajkumari जीत जाती है। तो राजा ने पूछा, पुत्री ये आपने कैसे किया? अपनी बेटी से पूछा। तो उनकी बेटी कहती है, पापा ये बहुत, पिताश्री ये बहुत कोई बड़ी बात नहीं है, प्रैक्टिस जब हम करते हैं तो प्रैक्टिस करते करते बहुत सारी चीज़ें अपने आप से हो जाती हैं। तो वो प्रैक्टिस का ही एक कारण था कि वो उसको वहाँ तक पहुँचा पाई। साथियों, आज की स्टोरी का मॉरल ये है कि जब आप किसी काम को करते हो तो पहले शुरुआत में आप बिल्कुल, जब शुरुआत में करते हो तो बहुत ज़्यादा आप परफेक्ट नहीं हो पाते हो, और जब बहुत ज़्यादा परफेक्ट नहीं हो पाते हो तो अच्छे तरीके से वो होता भी नहीं है। लेकिन जब आप उसको लगातार करते रहते हो तो आप उसमें रिफाइन हो जाते हो, आप उसको बहुत अच्छे से करने लगते हो। मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि जब भी आप किसी नए काम की शुरुआत करते हैं तो वो नए काम में आप परफेक्ट नहीं होते हो और इसलिए वो काम अच्छे ढंग से होता नहीं है। लेकिन जब आप उसे रेगुलर करते रहते हो, रेगुलर करते हो तो उस काम में और अच्छे हो जाते हो, और जब अच्छे हो जाते हो तो उस काम को बेहतर तरीके से आप कर पाते हो। तो practice make a man perfect, तो प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.